Hello everyone, welcome to Mindboostingclasses. इस वीडियो में class7 एनसीईआरटी science का chapter 12 forests our lifeline का part 1 देखने वाले हैं। इस वीडियो में science का chapter 12 ये जो है फॉरेस्ट our lifeline, इसको अच्छे से समझने वाले हैं, लेकिन ये part 1 है। इस चैप्टर को हम दो पार्ट में कवर करेंगे। तो पहले part 1 से शुरू करते हैं। तो एक शाम भूजो जो है पार्क में एंटर करता है एक पर्सन के साथ। वो जो है थोड़े बड़े होते हैं भूजो से और वो होते हैं एक प्रोफेसर। तो भूजो अपने दोस्तों से इंट्रोड्यूस करवाता है उनको। प्रोफेसर अहमद उनका नाम होता है। वो एक साइंटिस्ट हैं जो कि यूनिवर्सिटी में काम करते हैं। द चिल्ड्रन स्टार्टेड प्लेइंग, तो यूनिवर्सिटी में वर्क करते हैं। तो जो बच्चे हैं वो खेलना शुरू कर देते हैं और जो प्रोफेसर अहमद हैं वो साइड में बेंच पे बैठ जाते हैं। वो बहुत ज़्यादा थके हुए होते हैं क्योंकि उन्होंने golden jubilee celebrations of the town में पार्टिसिपेट किया होता है। गोल्डन जुबली होती है जब 50 ईयर्स कंप्लीट हो जाते हैं। तो गोल्डन जुबली जो टाउन की थी, उनके शहर की थी, उसमें उन्होंने हिस्सा लिया था। तो थोड़ी देर बाद बच्चे भी उनके पास आके बैठ जाते हैं और वो पूछते हैं कि सेलिब्रेशंस कैसी रही। तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि कल्चरल प्रोग्राम हुआ, उसके बाद जो सारे सीनियर पीपल थे उन्होंने टाउन्स की अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस किया, जो बेरोज़गारी है, ठीक है, तो उस वाली प्रॉब्लम पे बात की। A plan was proposed to put up a factory by clearing an area of the forest just outside, just outside the town. तो सोचा गया कि जो फॉरेस्ट है ना, टाउन के बाहर एक फॉरेस्ट है, उस फॉरेस्ट के जितने भी पेड़ हैं उनको काट दिया जाए और वहाँ पर एक फैक्ट्री बना दी जाए, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम बढ़ रही थी, लोगों को जॉब्स नहीं मिलनी तो मिल रही थी, तो एक नई फैक्ट्री बनती तो वहाँ पर लोग काम भी करते। तो ये जो है क्या है, this would give the increasing population of the town a chance to get jobs. तो जो पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है गांव में और फैक्ट्रीज़ या जितने भी काम करने वाली जगह हैं वो कम है, तो फिर इन्होंने सोचा कि एक और हम फैक्ट्री खोल देंगे तो वहाँ पर फिर जॉब्स के लिए लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज़ भी ज़्यादा हो जाएंगी, क्योंकि प्र-, जो फैक्ट्री है उसमें भी जॉब निकलने शुरू हो जाएंगी और लोगों में जो है इसी की प्रॉब्लम थी अनएम्प्लॉयमेंट की। तो जो चिल्ड्रन है वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हो गए जब प्रोफेसर अहमद ने उन्हें बताया कि लोगों ने इस आइडिया को सोचा है, तो बच्चे बड़ी ज़्यादा ही हैरान हो गए। तो ये होता है फॉरेस्ट, यहाँ पर व्यू दिखा रखा है फॉरेस्ट का, बहुत सारे पेड़ हैं यहाँ पर, है ना, जंगल टाइप का फॉरेस्ट बोलते हैं ना, तो फॉरेस्ट तो आपको पता ही होगा जिसमें बहुत सारे पेड़ होते हैं। तो, तो फॉरेस्ट तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि ट्रीज़ जो हैं वो हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं और water this is because the forest serve as green lungs and water purifying system in nature. तो जो नेचर है उसमें भी वाटर प्योरीफाइंग सिस्टम की तरह एक तरीके से फॉरेस्ट काम करते हैं। अब ये वाटर प्यूरीफाइंग सिस्टम की तरह कैसे काम करते हैं, फॉरेस्ट के बारे में बच्चों को इतने अच्छी तरीके से पता नहीं था कि भाई फॉरेस्ट के अंदर इतनी सारी क्या चीज़ें हैं, फॉरेस्ट हमारे लिए यूज़फुल है क्यों, तो ये सारे बच्चों को नहीं पता था। तो इस चैप्टर में हम फॉरेस्ट के बारे में ही पढ़ेंगे जो हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो प्रोफेसर अहमद को लगा कि बच्चों ने तो कभी फॉरेस्ट को विजिट ही नहीं किया, तो चिल्ड्रन भी जानना चाहते थे फॉरेस्ट के बारे में, तो उन्होंने प्रोफेसर अहमद के साथ डिसाइड किया कि चलो हम भी फॉरेस्ट घूम करके आते हैं और देखते हैं कि फॉरेस्ट में ऐसा क्या खास है। अब विजिट टू द फॉरेस्ट। अब देखो एक सुबह संडे की मॉर्निंग जो चिल्ड्रन हैं उन्होंने कुछ चीज़ें अपने साथ रख ली, जैसे कि नाइफ़ हो गया, एक हैंड लेंस हो गया, स्टिक हो गई, नोटबुक हो गया, और वो फॉरेस्ट में निकल पड़े, ठीक है, जो विलेज के पास था। ऑन देयर वे वो टीबू से मिले जो कि एक यंग लड़का था, उन्हीं के एज ग्रुप में था, उन्हीं के एज ग्रुप का था, तो वो गांव के पास ही रहता था। वो क्या कर रहा था, वो भी अपनी आंट के साथ अपनी जो बकरियां वगैरह थी उनको घास चराने के लिए ले जा रहा था। He was very agile, running here and there to keep the herd together. तो वो बहुत ही ज़्यादा इधर उधर दौड़ रहा था, जैसे जितना भी झुंड वो ले जा रहा है वो एक साथ रहे, कैटल जो ले जा रहा है उसको कंट्रोल में रखने के लिए। तो जब उसने बच्चों को देखा तो टीबू ने भी उनके साथ चलना शुरू किया और जो उनके आंट थे वो दूसरी तरीके दूसरे रास्ते से चले गए कैटल को लेते हुए। तो जैसे ही उन्होंने फॉरेस्ट में एंटर किया तो टीबू ने अपना हाथ उठाया और सिग्नल किया उन्हें चुप रहने के लिए, क्योंकि जो नॉइज़ है वो एनिमल्स को डिस्टर्ब कर सकती है जो फॉरेस्ट में रहते हैं। तो ये सब जब फॉरेस्ट में जा रहे थे तो शोर मचा रहे थे, खुश हो रहे थे, तो इसलिए वो बोल रहे थे, बातें कर रहे थे। लेकिन टीबू जो है वो वहीं पर रहता था, तो उसे पता था कि हमें इतनी आवाज़ नहीं करनी चाहिए फॉरेस्ट में, जिससे एनिमल्स को डिस्टर्ब भी हो सकता है। तो इसलिए टीबू ने क्या कहा, उन्हें चुप रहने को कहा। Tibu then took them to a place at a height to show them the broad view of the forest. तो ऐसा कुछ व्यू आया फॉरेस्ट का, तो वो ऊपर ले गया टीबू बच्चों को और उसने दिखाया कि देखो ऐसा ब्रॉड व्यू है फॉरेस्ट का, ऊपर से फॉरेस्ट कुछ इस तरीके से दिखता है। चिल्ड्रन बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो गए क्योंकि उन्होंने कभी भी ऐसा लैंड नहीं देखा था। The different tree tops had formed green cover over the land, however the cover was not uniformly green. तो जो डिफरेंट डिफरेंट ट्री के टॉप थे ना, उन्होंने पूरे लैंड को कवर कर लिया था, ग्रीन कवर बना दिया था लैंड पे। जैसे एक ज़मीन है उस पर बहुत सारे पेड़ बन जाए, बहुत सारे पेड़ उगाएं और बहुत सारे पेड़ हों उस ज़मीन पे, ठीक है। तो पेड़ों के ऊपर आप देखो कि पत्तियाँ वगैरह रहती हैं, तो पेड़ों से ही पूरा ढक जाएगा वो जगह, तो क्योंकि इतने सारे पेड़ हैं तो पेड़ों से ही पूरा ढक जाएगी वो जगह, पूरा ग्रीन ग्रीन सा कोट बन जाएगा उस जगह के ऊपर, उस लैंड के ऊपर। तो कुछ ऐसा ही लग रहा था, लेकिन वो पूरा ग्रीन नहीं था, मतलब एकदम ग्रीन कलर नहीं था उस कोट का। The environment was peaceful and a cool breeze was blowing. तो क्या है कि इन्वायरमेंट बड़ा शांति प्रिय था, बहुत ही ज़्यादा शांति थी, ठीक है, और ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, तो बड़ा ही फ्रेश सा वहाँ माहौल था। बच्चे भी फ्रेश हो गए और खुश हो गए। आते वक्त वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गए क्योंकि उन्हें बर्ड्स की आवाज़ सु-, सुनाई दे रही थी और कुछ नॉइज़ भी आ रही थी ब्रांचेस के ऊपर से, ट्रीज़ के ब्रांचेस के ऊपर से। तो टीबू ने उन्हें बताया कि वो रिलैक्स करें since it was normal phenomenon here, कि यहाँ पर तो ये होता ही रहता है। अब आप फॉरेस्ट में जाओगे तो वहाँ एनिमल्स भी होंगे, क्योंकि इतने सारे पेड़ पौधे हैं तो फॉरेस्ट में तो एनिमल्स भी होते हैं।
तो जंगल में तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन है कि बर्ड्स की आवाज़ आए, बर्ड्स की चिर्पिंग की आवाज़ आए, ब्रांचेस के ऊपर मंकीज़ वगैरह हों, तो ये तो एकदम नॉर्मल ही होता है वहाँ पर। तो because of the children's presence some monkeys had climbed higher upon the trees where they disturb the birds. तो क्या होता है कि बच्चे आ गए हैं तो बच्चों की प्रेजेंस से मंकीज़ जो है पेड़ों के बहुत ऊपर चले गए और बहुत ऊपर गए तो बर्ड्स वहाँ बैठी थी तो बर्ड्स उड़ने लग गई उनके आने की वजह से, बर्ड जो मंकीज़ हैं उनके आने की वजह से तो बर्ड्स भी उड़ने लगी, इसलिए बर्ड्स की भी आवाज़ आई और मंकीज़ की भी आवाज़ आई। Animals often give this type of warning call to alert other animals. तो जो एनिमल्स होते हैं ना, अगर जंगल में कोई भी आता है शिकारी वगैरह, तो वो इस तरीके का अलर्ट देते हैं दूसरे जानवरों को, जिससे अब देखो मंकीज़ ऊपर गए, चिड़िया उड़ी, तो एक तरीके का ये अलर्ट साउंड हो गया जिससे सारे जानवरों को पता चल जाएगा जंगल में कि हाँ कोई आया है, किसी की प्रेजेंस है, जैसे बच्चे आए थे तो इस वजह से। Tibu also told that many other animals like boar, bison, jackals, porcupine, elephants live in the deeper areas of the forest. तो फॉरेस्ट के अगर बहुत अंदर घुसते जाएं, अभी आप शुरू शुरू में अगर फॉरेस्ट के बाहर जाएंगे तो ह-, थोड़े कम कम पेड़ रहेंगे, या फिर अगर आप फॉरेस्ट के जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा जैसे मंकीज़ हो गए, बर्ड्स हो गए, ये सारे कॉमन एनिमल्स रहेंगे। अगर आप फॉरेस्ट के और डीपर एरियाज़ में जाओगे तो वहाँ पर आपको और भी एनिमल्स लिखेंगे, दिखेंगे, जैसे बता रखा है boar, bison, jackals, porcupine, elephants वगैरह। तो प्रोफेसर अहमद जो हैं उन्होंने बच्चों को क्वेश्चन दिया कि मतलब उनको चेतावनी दी कि उन्हें डीपली नहीं जाना फॉरेस्ट में, एकदम डीप गहराई में नहीं जाना, बिकॉज वहाँ बहुत बड़े-बड़े जानवर होते हैं। बूजो और पहेली को, अ, याद आया कि उन्होंने फॉरेस्ट के बारे में पढ़ा था क्लास सिक्स में as an example of a habitat. तो क्लास सिक्स में हम जान चुके हैं। They could see now how the forest provides a home for many animals and plants. अब वो देखते हैं कि फॉरेस्ट तो बहुत ही ज़्यादा एनिमल्स, बहुत सारे एनिमल्स और बहुत सारे प्लांट्स का घर है। अगर हम फॉरेस्ट को काटेंगे तो उनका घर भी उजड़ जाएगा, एनिमल्स का घर भी उजड़ जाएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ फॉरेस्ट के प्लांट्स दिखा रखे हैं। तो लैंड, जिस लैंड पे चिल्ड्रन गए थे वहाँ पर क्या था, वो बहुत ज़्यादा ट्रीज से था, ट्रीज से भरा हुआ था। तो टीबू ने उन्हें बताया कि कौन सा पेड़ किसका है, साल, टीक, सेमल, शीशम, नीम, पलाश, तो ये बहुत सारे थे, फिग, खैर, आंवला, बम-, बैम्बू, कचनार वगैरह। तो देखो ये नीम का पेड़ है, ये शीशम का पेड़ है, ये सेमल का है और ये बैम्बू है। तो ये सारे पेड़ आपको फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं बहुत अलग-अलग तरीके के। तो टीबू बता रहा था। प्रोफेसर अहमद जो हैं उन्होंने भी बताया कि बहुत ज़्यादा अदर अलग अलग-अलग ट्रीज़ भी थे वहाँ पर। तो प्रोफेसर अहमद ने भी पॉइंट आउट किया कि देखो ये वाला ट्री ये है, ये श्रब्स हैं, ये हर्ब्स हैं। श्रब्स और हर्ब्स के बारे में भी आप लोग जान चुके हैं। जो फॉरेस्ट का फ्लोर था और जो ट्रीज़ थे were also covered with different type of creepers and climbers. Creepers और क्लाइंबर्स क्या होते हैं कि इस तरीके से ना वो ऊपर बढ़ते चले जाते हैं। तो बहुत सारे डिफरेंट टाइप के जो ट्रीज़ थे ना उनके ऊपर क्रीपर्स और क्लाइंबर्स भी थे, बेल थी, सन जो है वो बेयरली विजिबल था लीव से, क्योंकि देखो अब पेड़ पेड़ ही रहेंगे तो पेड़ का, पेड़ के ऊपर ही पत्तियों से पूरा घिर जाएगा वो लैंड, तो सूरज की धूप तो बहुत ही कम दिखेगी और सूरज तो दिखेगा ही नहीं। तो सूरज जो था, जो सन था, वो बहुत थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का ही दिख रहा था। और फॉरेस्ट के अगर आप डीप जाते जाओगे ना तो फॉरेस्ट में एकदम अंधेरा हो जाएगा, बिकॉज वो ट्री से ही कवर रहता है। एक्टिविटी दे रखी है आपको, तो यहाँ पर घर में आपकी बहुत अलग अलग चीज़ें होती हैं, तो जो फॉरेस्ट से हमें चीज़ें मिलती हैं, आपको पता होगा फॉरेस्ट से हमें पेपर मिलता है। बेसिकली फॉरेस्ट में होते हैं पेड़, और पेड़ों से तो हमें बहुत सारी चीज़ मिलती हैं। हमारे घर में बहुत सारे वुडन आइटम्स होते हैं, लकड़ी की सामान होते हैं, तो लकड़ी तो हमें फॉरेस्ट से ही मिलेगी ना। तो plywood, fuel wood, boxes, paper, match sticks, furniture, इसके अलावा हमें गम भी मिलता है फॉरेस्ट से, मेडिसिन्स भी मिलती हैं, और जो आ, वो हो जाता है रबर, ऑयल्स, स्पाइसेस, ये सारे के सारे हमें फॉरेस्ट से मिलते हैं। तो आपके घर में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो कि फॉरेस्ट के मटेरियल से बनी हैं, ये आपको बताना है। तो आप बता सकते हो फर्नीचर, फर्नीचर बनाते हैं वुड से और वुड हमें मिलता है ट्रीज से, ट्रीज़ होते हैं फॉरेस्ट में, ठीक है। तो इस तरीके से, और आप और भी बता सकते हैं। यहाँ पर देखो वो चीज़ बता रखी कि कौन कौन सी चीज़ें हमें मिलती हैं फॉरेस्ट से, जो अभी मैंने आपको बताई थी ना। देखो गम हो गया, oils, spices, food for animals, medicinal plants are also some of the project products which we get from the forest. हमें ये सारी की सारी चीज़ें फॉरेस्ट से मिलती हैं। तो based on the products that we get from plants, try to fill table twelve point one. One example of each plant is already given, fill the table by adding more examples. तो ये 12.1 है, तो गम किस प्लांट से मिलता है, टिम्बर किस प्लांट से मिलता है, मेडिसिन्स किस मेडिसिन्स किस प्लांट से मिलती है और ऑयल किस प्लांट से मिलता है, वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। ये आपके लिए एक तरीके से एक्टिविटी दे रखी है। Sheila wondered why would have planted these trees. Professor Ahmed replied that in nature trees provide enough seeds. तो शीला वंडर करती है कि हमें ट्रीज़ को लगाने की क्या ज़रूरत है। तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि मतलब देखो, आ, मतलब ये नहीं पूछती शीला, ये पूछती है कि जो फॉरेस्ट है उसमें इतने सारे ट्रीज़ होते हैं, तो ट्रीज़ को क्या कोई लगाता होगा? जैसे बीज यहाँ पर डाले तो एक ट्री उगाया, ठीक है, अब इतने सारे ट्रीज़ वहाँ पर हैं तो क्या कोई आदमी होगा या कोई होगा जो इतने सारे ट्रीज़ उगाता होगा? ये कैसे इतने सारे एक जगह बन जाते हैं? तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि नेचर में ना ट्रीज़ जो हैं वो सीड्स प्रोड्यूस करते हैं और फॉरेस्ट का फ्लोर जो है ऐसी फेवरेबल कंडीशन देता है जिससे वो जर्मिनेट हो जाते हैं और सीडलिंग्स में डेवलप हो जाते हैं और सैपलिंग्स में भी, और कुछ जो है ट्रीज़ बन जाते हैं। और वो बताते हैं कि जो ब्रांची पार्ट होता है ट्री का स्टेम के ऊपर, उसको कहते हैं क्राउन ऑफ द ट्री. तो वो बेसिकली ये बताते हैं कि देखो क्या होता है नेचर में जो ट्रीज़ हैं वो सीड्स प्रोड्यूस करते हैं, वो सीड्स गिर जाते हैं ज़मीन पर, और फॉरेस्ट का जो फ्लोर होता है ना वो एकदम अच्छा कंडीशंस होती हैं सीड के लिए कि सीड उस फॉरेस्ट के फ्लोर पर जर्मिनेट हो जाता है, यानी कि अंकुरित होना शुरू हो जाता है और फिर सीडलिंग्स सैपलिंग्स में बदल जाता है, छोटे छोटे पहले पौधों में बदलता है, फिर पौधों से बड़े पेड़ में बदल जाता है। तो ये यहाँ पर होता है।
और जो ब्रांची पार्ट होता है ट्री का, जो स्टेम से ऊपर होता है, उसको क्राउन कहा जाता है ट्री का। तो ये देखो, ये जो है ना स्टेम क्या होती है, स्टेम ये होती है, यहाँ पर रूट्स रहेंगी, रूट्स के ऊपर स्टेम रहेगा, और ये जो स्टेम के ऊपर ये सारी ये वाला पार्ट होता है पेड़ का। जैसे मैं आपको इस पिक्चर में शो करूँ तो ये वाला जो कुछ क्राउन ट्रीज़ दिखा रखे हैं, क्राउन शेप, ये वाले जो पूरा ये, ये जो चीज़ है ना, इसको बोलते हैं क्राउन, पेड़ का क्राउन। ये भी पे, पेड़ का क्राउन है, ये भी पेड़ का क्राउन है, यानी स्टेम से ऊपर वाला जो भी लीफी पार्ट रहता है ये क्राउन होता है एक पेड़ का, एक ट्री का। फॉरेस्ट के प्रोडक्ट्स दिखा रखे हैं, वुडन के स्टैचू तो वुड से बनते हैं, seedling, sealing wax, honey, gum, catechu, ये सारे की सारी चीज़ें हमें किससे मिलती हैं? फॉरेस्ट से मिलती हैं, फॉरेस्ट के ये प्रोडक्ट्स हैं। Professor Ahmed asked children to look up and observe how the branches of the tall trees look like a roof over the other plants in the forest. He told them that this is called a canopy. तो जो बहुत टॉल ट्रीज़ होते हैं, बहुत ज़्यादा लंबे ट्रीज़ होते हैं, उनकी जो ब्रांचेस होती हैं वो एक तरीके से रूफ बन जाती हैं दूसरे प्लांट्स के ऊपर फॉरेस्ट में, तो इनको कैनोपी बोलते हैं। तो ये देखो यहाँ पर ये एक पेड़ है और जो बहुत बड़ा पेड़ है उसकी देखो ये पूरा देख, देख पा रहे हो आप ब्रांचेस हैं ये वाली। तो ये जो आप देख रहे हैं कि कितना एक तरीके से क्या लग रहा है, पूरा रूफ छत सी लग रही है इस पेड़ की, छत सी लग रही है। तो बहुत लंबे लंबे ट्रीज जो होते हैं उनके ऊपर ये कैनोपी होती है, ठीक है। और अंडर स्टोरी, अंडर स्टोरी भी दिखा रखा है आपको, यहाँ पर बता रखा होगा अंडर स्टोरी का। तो बेसिकली अंडर स्टोरी मतलब, अंडर स्टोरी मतलब कि जो नीचे की तरफ प्लांट्स होते हैं, ठीक है, छोटी हाइट वाले, तो देखो इनके नीचे नीचे जो कैनोपी के नीचे जस्ट आती है ना ये सारे लीफी पार्ट, तो इसको तो हम अंडर स्टोरी कहते हैं। और कैनोपी यानी ये सबसे ऊपर जितने भी ये लीव्स वगैरह लगी होती है सबसे ऊपर, जो एक तरीके से छत सी बन जाती है, तो वो सारे कैनोपी में आते हैं, ठीक है। तो canopy and under stories in under stories in a forest, okay, ये हमने देख लिया अभी। अब आता है एक और एक्टिविटी। आपको फॉरेस्ट या अपने पार्क में जाना है, आपके आसपास जो भी पार्क होगा तो वहाँ आपको ट्रीज़ को ऑब्जर्व करना है और उन्हें आइडेंटिफाई करना है। आप अपने बड़े जनों की भी हेल्प ले सकते हो या फिर जो ट्रीज़ के ऊपर बुक्स आती है उन्हें देखकर पहचान सकते हो। तो आपको कैरेक्टरिस्टिक्स लिखनी है ट्रीज़ के जो आप ऑब्जर्व करोगे, जैसे उनकी हाइट कितनी बड़ी है, शेप कैसा है, क्राउन के बारे में देखो, क्राउन अभी हमने पढ़ा ये वाली चीज़, फ्लावर्स फ्रूट्स देखो उनके, और कुछ ट्रीज़ के क्राउन भी आप ड्रॉ कर सकते हो, जैसे इस पिक्चर में ड्रॉ कर रखे हैं तो आप भी ड्रॉ कर सकते हो। प्रोफेसर अहमद कुछ ऐसे ट्रीज़ को पॉइंट आउट करते हैं जिसमें डिफरेंट टाइप्स और साइजेस के क्राउन्स होते हैं।
और उन्होंने जो है they had created different horizontal layers in the forest. और ऐसे अलग अलग टाइप के क्राउन्स होते हैं ना इन सभी पेड़ों के, और यही एक लेयर बना देते हैं पूरे फॉरेस्ट में, और उनको हम कहते हैं these are known as under stories. तो यहाँ बता भी रखा है, इन्हीं को हम अंडर स्टोरीज कहते हैं। Giant and tall trees constituted at top layer followed by shrubs and tall grasses and herbs form the lowest formed the lowest layer. तो एक तो सबसे टॉप की लेयर रहती है जो अभी हमने कैनोपी पढ़ी, ठीक है, और इसके नीचे जो होते हैं श्रब्स हो गए और ऊंची ऊंची ग्रासेस हो गई और हर्ब्स हो गए, ये लोएस्ट लेयर बनाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या बोला गया है। Would we see similar kinds of trees in every forest? बूझो पूछते हैं कि क्या हमें ऐसे ही सेम ट्रीज मिलेंगे हर फॉरेस्ट में? तो अहमद प्रोफेसर अहमद बताते हैं नहीं, क्योंकि डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं हर जगह के, तो वेरिएशंस भी पड़ते हैं, मतलब कि डिफरेंट टाइप के ट्रीज़ रहेंगे और डिफरेंट टाइप के plants रहेंगे। अ, मतलब देखो जो क्लाइमेट रहता है हर जगह का अलग अलग रहता है, कहीं का ठंडा मौसम कहीं का गर्म मौसम, तो उस मौसम के अकॉर्डिंग उस क्लाइमेट के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट ट्रीज़ वहाँ ग्रो करते हैं, क्योंकि कुछ ट्रीज़ होते हैं जो किसी पर्टिकुलर क्लाइमेट में अच्छे से ग्रो कर पाते हैं, कुछ ट्रीज़ नहीं कर पाते हैं। तो क्लाइमेटिक कंडीशंस पे भी डिपेंड करता है कि कौन सा पेड़ कहाँ होगा। तो सेम टाइप के ट्रीज़ नहीं होते हर जगह, डिफरेंट टाइप के ट्रीज़ होते हैं। कुछ चिल्ड्रन जो हैं वो सुंदर सुंदर बटरफ्लाइज इधर उधर घूम रही थी, उन्हीं को देखने में बिजी थे, जो श्रब्स और हर्ब्स के ऊपर जा रही थी, फ्लावर्स के ऊपर जा रही थी। तो जो झाड़ियाँ नहीं होती उनमें वो बहुत ज़्यादा गहराई से बड़ी क्लोजली उनको देख रहे थे। While doing that their hair and clothes had seeds and thorns clinging to them. अब वो फॉरेस्ट में इधर उधर घूमेंगे और बुशेस जो होती हैं, झाड़ियाँ जो होती हैं उनके आसपास जाएंगे तो जो बीज वगैरह होते हैं और जो कांटे वगैरह होते हैं वो उनसे चिपक जाए चिपक गए थे। तो उन्हें बहुत सारे इंसेक्ट्स भी देखने को मिले वहाँ पर, स्पाइडर्स, स्क्विरल्स, चींटियाँ और बहुत अलग अलग छोटे जानवर भी थे ट्रीज़ के बार्क पर, plant leaves and on decaying leaves on the forest floor. तो जो पेड़ की छाल होती है उस पर उन्हें बहुत सारे छोटे छोटे जानवर देखने को मिले, स्क्विरल्स भी देखने को मिली। और प्लांट के लीव्स पर और जो पत्तियाँ फॉरेस्ट के फ्लोर पर पड़ी होती हैं, डिकेइंग डिकेइंग लीव्स का क्या मतलब है, ये डिकेइंग लीव्स होती हैं जो फॉरेस्ट के फ्लोर पर ऐसी पड़ी नहीं रहती पत्तियाँ, उनको हम डिकेइंग लीव्स बोलते हैं। They started making sketches of these creatures. वो ड्राइंग बनाना शुरू कर दिया उन्होंने कि कैसे कैसे क्रिएचर्स हैं उन सब की। फॉरेस्ट का फ्लोर जो है बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा डार्क कलर का था और वो एक डेड और डिकेइंग लीव्स की लेयर से पूरा भरा हुआ था। Fruits, seeds, twigs and small herbs, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई थी, ठीक है, जैसे आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो। और जो डिकेइंग मैटर मैटर था, डिकेइंग का मतलब गला सड़ा हुआ, जैसे पेड़ के ऊपर से पत्तियां गिर जाती हैं तो वो टूटी हुई पत्तियां नीचे पड़ी हैं और छोटे छोटे हर्ब्स पड़ी हैं, तो वो सारे के सारी चीज़ें जो पड़ी थी वो बहुत ही ज़्यादा वार्म थी और मॉइस्ट थी, ठीक है। Children picked up various seeds and leaves for their collection. बच्चों ने छोटे छोटे सीड्स और लीव्स यहाँ से इकट्ठे कर लिए अपने कलेक्शन के लिए, तो बड़ी ही गर्म गर्म सी लग रही थी नीचे पड़ी हुई।
और मॉइस्ट का मतलब नमी जो होती है, गीलापन और नमी टाइप की इन पत्तियों में थी जो भी नीचे थी। Walking over the dead leaf layer on the forest floor was walking over a spongy carpet. तो जैसे कारपेट जो स्पॉन्जी टाइप का होता है उस पर चलना, अब आप इन पत्तियों पर चलोगे तो कैसी आवाज़ आती है ना, अगर बहुत सारी ऐसी लीव्स पड़ी हुई हैं उनके ऊपर आप चलोगे तो जिसे आवाज़ आती है ना, वही आवाज़ वो सुन पा रहे थे। तो थोड़ी इनको डेड लीफ भी कह सकते हैं कि जो मरी हुई पत्तियां हैं, ऊपर से टूटी हुई पत्तियां हैं, उनके ऊपर चढ़ने पे बहुत ही अलग टाइप की आवाज़ आ रही थी। तो क्या जो ऐसे डिकेइंग मैटर होते हैं वो हमेशा गर्म होते हैं? Professor Ahmed suggested that the children could perform an activity to get an answer to this question. तो इस क्वेश्चन का आंसर के लिए एक एक्टिविटी करनी पड़ेगी। छोटा सा गड्ढा गड्ढा आपको खोदना है, उसमें वेजिटेबल का वेस्ट और पत्तियाँ डाल देनी है, सॉइल से उन्हें कवर कर देना है। तो डिकेइंग का मतलब क्या होता है आप समझ पा रहे हो ना? डिकेइंग का मतलब ख़राब हो जाना नेचुरल प्रोसेस की प्रोसेसेस की वजह से जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, ठीक है, अगर वो ख़राब हो जाए, जैसे फंगी आ गया उस पर या बैक्टीरिया की वजह से वो ख़राब हो जाए, पूरा सड़ जाए, तो वो डिकेइंग मैटर उसे बोल दिया जाता है। तो हमें यहाँ पर एक्टिविटी में एक छोटा सा पिट यानी गड्ढा गड्ढा खोदना है, उसमें वेजिटेबल का जितना भी वेस्ट है और पत्तियाँ हैं वो डाल देनी है, सॉइल से उसको कवर कर देना है, कुछ पानी डालना है। तीन दिनों बाद आप क्या करोगे, जो सॉइल की अपर लेयर है उसको हटाओगे और गड्ढे को खोदोगे तो अंदर आपको गर्म मिल रहा है, गर्म महसूस हो रहा है। Paheli asked there are so many trees here, also there are many forest like this, what difference will it make if we cut some trees for a factory. तो पहले इस क्वेश्चन का जवाब दे देते हैं। तो गड्ढे के अंदर आप देखोगे तो गर्म गर्म सा महसूस तो आपको लगेगा ही, तो इसका आंसर तो यस हो गया। अब पहेली पूछती है कि बहुत सारे ट्रीज़ हुए हैं यहाँ पर, तो अगर हम ऐसे कुछ फॉरेस्ट काट देंगे तो आ, क्या ही डिफरेंस पड़ जाएगा, अगर हम फैक्ट्री के लिए कुछ ऐसे पेड़ काट देंगे तो क्या ही डिफरेंस हो जाएगा। प्रोफेसर अहमद कहते हैं कि हमने ऑटोट्रॉफ्स, हेटरोट्रॉफ्स और सैप्रोट्रॉफ्स सैप्रोट्रॉफ्स के बारे में तो पढ़ा ही है, हमने पढ़ा है कि कैसे ग्रीन प्लांट्स फूड को प्रोड्यूस करते हैं। तो ऑटोट्रॉफ्स, हेटरोट्रॉफ्स और सैप्रोट्रॉफ्स के बारे में पहले तो आपको पता होगा, तो हमने एक चैप्टर में science में I think एकदम स्टार्टिंग में ही जान लिया था इनके बारे में। तो ऑटोट्रॉफ्स क्या होते हैं, ऐसे प्लांट्स जो अपना खाना खुद बनाते हैं। हेटरोट्रॉफ्स वो होते हैं जो अपना खाना खुद नहीं बनाते, वो दूसरों के ऊपर डिपेंड रहते हैं, जैसे कि प्लांट के ऊपर हम ह्यूमन बीइंग डिपेंड रहते हैं, तो हम हेटरोट्रॉफ्स, ठीक है। सैप्रोट्रॉफ्स वो होते हैं जो कि वेस्ट मटेरियल और सड़ा गला जो होता है ना फूड, उसको खाते हैं, तो वो सैप्रोट्रॉफ्स में आते हैं। You have learn how green plants produce food, हमने जाना कि कैसे जो पेड़ पौधे होते हैं वो खाना अपना बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से। सारे के सारे एनिमल्स, चाहे वो हर्बीवोरस हो कार्निवोरस हो, हर्बीवोरस यानी कि जो पेड़ पौधे को खाते हैं और कार्निवोरस यानी कि जो मांस वगैरह खाते हैं, दूसरे एनिमल्स को मार के खाते हैं, तो ये हर्बीवोरस और कार्निवोरस में डिफरेंस है।
तो अल्टीमेटली ये सारे के सारे तो plants पे ही डिपेंड है ना फूड के लिए। तो ऑर्गेनिज्म जो कि plants पे फीड होते हैं often get eaten by other organisms and so on. अब देखो हर्बीवोरस तो भाई ठीक है क्योंकि उन्हें प्लांट्स ही खाना होता है, वो वेजिटेरियन होते हैं। हर्बीवोरस मतलब एक तरीके से वेजिटेरियन जो plants खाएंगे, तो plants पे हर्बीवोरस तो डिपेंड है, लेकिन कार्निवोरस कैसे डिपेंड है? तो देखो कार्बी कार्निवोरस वो एनिमल्स होते हैं तो जो दूसरे एनिमल्स को मार के खाते हैं। अब जो दूसरे एनिमल्स को मार के खाते हैं तो वो जो दूसरे एनिमल्स हैं वो भी तो ज़िंदा इसलिए हैं क्योंकि वो plants को खा रहे हैं, plants को खा रहे हैं तो इसी वजह से वो ज़िंदा हैं। तो एक तरीके से सारे के सारे हम देखें तो plants पर ही डिपेंड हैं हम। ग्रास को कौन खाता है? ग्रास को इंसेक्ट्स खाते हैं। एक और एग्जांपल है, ग्रास को खाते हैं इंसेक्ट्स, ठीक है, which in turn is taken by the frog, the frog is consumed by the snakes. तो देखो ग्रास, ग्रास खाएगा इंसेक्ट, अब इंसेक्ट को खा लिया फ्रॉग ने, फ्रॉग को खा लिया स्नेक ने, तो ये एक चेन बन गई, फूड चेन कहते हैं इसको, ठीक है। फूड चेन यानी कौन किसको खाता है। तो ग्रास को इंसेक्ट ने खाया, इंसेक्ट को फ्रॉग ने खाया, फ्रॉग को स्नेक ने खाया और स्नेक को खा लिया ईगल ने। तो ऐसे बहुत सारे फूड चेन बनते हैं फॉरेस्ट में। तो अल्टीमेटली इंसेक्ट्स, फ्रॉग, स्नेक और ईगल सब खा तो ग्रास को ही रहे हैं ना। तो ग्रास यानी कि पेड़ पौधे, तो पेड़ पौधों पे ही सब डिपेंड है, क्योंकि अगर इंसेक्ट्स ग्रास नहीं खाते, इंसेक्ट्स नहीं होते तो फ्रॉग किसको खाता, ठीक है, और फ्रॉग नहीं होता तो फिर स्नेक किसको खाते, और स्नेक नहीं होता तो ईगल किसको खाती। तो अल्टीमेटली सब किस पे डिपेंड है, ग्रास पे डिपेंड है। तो ऐसे बहुत सारी फूड चेन्स बन जाती हैं फॉरेस्ट में कि कौन जानवर किसको खाता है, और सारी फूड चेन एक दूसरे से लिंक होती हैं। और अगर कोई भी फूड चेन डिस्टर्ब हो गई ना तो अदर फूड चेन भी डिस्टर्ब हो जाती हैं, क्योंकि अगर फ्रॉग को अपना खाना नहीं मिलेगा तो स्नेक को क्या मिलेगा, तो ऐसे सब कुछ डिस्टर्ब हो जाता है। Every part of the forest is dependent on other parts, her part forest का दूसरे पार्ट्स पे डिपेंड है। अगर हम किसी भी एक कंपोनेंट को हटा देंगे ना, जैसे ट्रीज़ मान लो, ट्रीज़ को हमने हटा दिया तो बाकी सारे भी तो अफेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि ट्रीज़ को भी तो खाते हैं एनिमल्स, आई मीन plants को खाते हैं, प्लांट ही बाद में ट्रीज़ बनते हैं। तो ऐसे हर कुछ एक दूसरे पे डिपेंड है। ट्रीज़ ही हट गए तो बहुत सारे कंपोनेंट्स को अफेक्ट पड़ेगा, उनका घर जो है एकदम ख-, अ, टूट जाएगा, उनसे दूर उठ जाएगा। ट्रीज़ पे बहुत सारी बर्ड्स रहती हैं। अब ये inter relationship of plant, soil and decomposers in a forest ये दिखा रखा है। तो इस फिगर के बारे में ना अभी आगे देखो ये सारी चीज़ पढ़ेंगे ना तो इधर ही फिगर 12.9 का काम आएगा। तो फिगर 12.9 ये सारी चीज़ पढ़ करके आपको समझ आएगा। और ये वाला चीज़ हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो ये वाला पार्ट हम यहाँ तक फिनिश करते हैं 12.3 एक्टिविटी तक, ये हमने पूरा फिनिश कर दिया। इसमें हमने बहुत कुछ जान लिया, फूड चेन्स तक हमने फिनिश कर दिया। अब ये जो ये वाली जो चीज़ है इंटर रिलेशनशिप वगैरह और ये पूरा जो चैप्टर जितना भी बचा है वो अगले पार्ट में हमारा डिस्कस हो जाएगा। So thank you so much for watching this video. Part 2 को ज़रूर देखिएगा। Thank you.